सूर्यनगर में धनंजय नाम का एक बहरूपिया रहता था। अपनी रूप बदलने की कला को प्रदर्शित कर वह लोगों को प्रसन्न करता था और अपनी जीविका चलाता था। इस कला में वह इतना दक्ष था कि कई बार लोग उसे पहचान ही नहीं पाते थे। एक बार सूर्यनगर में एक विशाल मेले का आयोजन हुआ। विभिन्न कलाकारों ने वहाँ अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया। तभी जनता ने देखा कि स्वयं महामंत्री मंच पर खड़े हैं और कुछ कहना चाहते हैं। महामंत्री के निकट शीघ्र ही भीड़ एकत्रित हो गई। तब महामंत्री बोले, मैंने सभी कलाकारों का प्रदर्शन देखा और अपने राज्य में इतनी प्रतिभाएँ छुपी हुई हैं, ये देखकर मुझे अत्यंत हर्ष हुआ है। मैं महाराज से कहूँगा कि वह भी यहाँ आए और कलाकारों को स्वयं पुरस्कार प्रदान करें। सारा पंडाल हर्ष ध्वनि से गूंज उठा। तभी महामंत्री ने अपने ऊपरी वस्त्र उतार फेंके। अब जनता के समक्ष साधारण कपड़ों में धनंजय खड़ा था। सन भर में सभी हतप्रभ रह गए। फिर तो धनंजय के ऊपर मानो मुद्राओं की वर्षा होने लगी। इस कार्यक्रम के पश्चात एक विद्वान व्यक्ति जो धनंजय से मिला, उसने उसे राजा के समक्ष अपनी कला प्रदर्शित करने को कहा। धनंजय को भी यह सुझाव पसंद आया। एक मोहिनी स्त्री का वेश धारण कर धनंजय दरबार में पहुँचा। सभी दरबारी और राजा उसके रूप पर मुग्ध हो गए। तत्पश्चात धनंजय ने अपना वास्तविक परिचय दिया। राजा भी उसकी कला से प्रसन्न हुए और उसे कुछ स्वर्ण मुद्राएँ देकर नित्य एक नया रूप धरकर दरबार में आने को कहा। अगले दिन धनंजय एक संन्यासी का वेश धरकर दरबार में आए। उसने शास्त्रों की और दर्शन के गुणों की व्याख्या की और ईश्वर की महत्ता से सबका परिचय कराया। राजा उसके वास्तविक से लगने वाले रूप से अत्यंत प्रसन्न हुए और उसे सौ स्वर्ण मुद्राएँ पुरस्कार में देनी चाहिए। लेकिन धनंजय ने कहा, मैं संन्यासी हूँ, मुझे धन से क्या प्रयोजन? और शांत कदमों से दरबार से बाहर निकल गया। संन्यासी के बाद धनंजय ने नर्तकी का रूप धारण कर नर्तक के रूप में उसने लय और ताल पर ऐसे सुमधुर नृत्य प्रस्तुत किए कि सभी दंग रह गए। राजा ने उसे पुनः सौ स्वर्ण मुद्राएँ पुरस्कार में देनी चाहिए, लेकिन धनंजय ने कहा, हे महाराज, आपका यश सुनकर मैं अत्यंत दूर से आई हूँ। आशा है आप मेरी कला का उचित सम्मान करेंगे। राजा क्रोधित होकर बोला, यह क्या मजाक है? कल तो तुमने एक भी स्वर्ण मुद्रा नहीं ली और आज सौ भी कम पड़ रही है। एक ही दिन में व्यक्ति का लालच बढ़ते मैंने कभी नहीं देखा है। धनंजय ने धीरे से मुस्कुराकर शांत स्वर में उत्तर दिया, महाराज, कल मैंने एक संन्यासी का रूप बनाया था। अतः संन्यासी स्वभाव के अनुरूप ही व्यवहार किया करते हैं। संन्यासी को माया से कोई मोह नहीं होता, किंतु एक नर्तकी तो विषयों की दासी है। नर्तकी अपनी कला का प्रदर्शन कर यही चाहती है कि अधिक से अधिक धन प्राप्त हो। अतः आपकी सौ स्वर्ण मुद्राएँ पर्याप्त नहीं है। धनंजय के उत्तर से महाराज अत्यंत प्रसन्न हुए और उसे 500 स्वर्ण मुद्राएँ प्रदान करी।
दोस्तों, इंसान को अपने चरित्र के समान ही व्यवहार करना चाहिए, तभी वह सफल है। जैसे अगर आप एक साधु होकर लोभ, मोह और क्रोध रखेंगे तो आप साधु कहलाने लायक नहीं है। और अगर एक नर्तकी अगर सादा व्यवहार रखेगी तो उसका जीवन कैसे चलेगा भाई? उसी प्रकार इंसान को अपने पद के अनुसार ढलना चाहिए। जैसे कि अगर आप एक company में कर्मचारी है तो आपके अंदर boss की आज्ञा मानने का गुण होना ही चाहिए। और अगर आप boss हैं तो आपके अंदर एक अच्छे आदेश देने का गुण होना चाहिए। अगर आप इसके विपरीत काम करते हैं तो ना तो आप एक अच्छे कर्मचारी बनेंगे और ना ही आप एक अच्छे boss बन सकते हैं। तो इसको ध्यान से समझकर अपनी ज़िंदगी पे ज़रूर लगाइए। धन्यवाद।